Monsoon का मौसम शुरू हो चुका था। आसमान में काले काले बादल छाए थे जो भयानक तौर से चमक रहे थे। दरवाजे पर ही बैठकर पांच साल का Monu कविता पढ़ रहा था।
झबर झबर बालों वाले, गुब्बारे से गालों वाले, लगे कूदने आसमान में झूम झूम कर काले बादल। कुछ हाथी सी सूंड उठाए, कुछ मोटे से तोंद फुलाए, लगे झूमने आसमान में झूम झूम के काले बादल। अरे वाह भाई, तुझे तो आधी कविता याद हो गई है, बस आखिरी की लाइन याद कर ले।
बबीता, मैं काम पर जा रहा हूं।
ठीक है जी, सुनो, आज जाना जरूरी है क्या? देखिए ना, बाहर का मौसम बहुत खराब हो रहा है। बहू बिल्कुल ठीक कह रही है बेटा, देख बहुत ज्यादा बिजली चमक रही है, जैसे तेज की तूफानी बारिश होगी।
माँ, अगर बारिश के चलते घर पर रुक जाऊंगा तो दाल रोटी कैसे चलेगी? जाऊंगा तो चार पैसे कमा कर लाऊंगा, अगर नहीं गया तो बहुत नुकसान हो जाएगा। और अनाज की ट्रक आई है, रात में उसे लेके शहर जाना है। जैसे ही कमल अपने परिवार को छोड़कर जाने लगता है, उसके दोनों बच्चे Monu रानी उससे लिपट जाते हैं।
जल्दी आना पिताजी, हम आपका इंतजार करेंगे।
मेरा बच्चा, मेरा प्यारा बच्चा, जल्दी आऊंगा, और जब आऊंगा तो तुम दोनों के लिए ढेर सारी चीजें लेकर आऊंगा। लेकिन उस रोज कमल के सिर पर काल मंडरा रहा था। पूरी रात मूसलाधार बारिश होती है, जिसके मारे उस गरीब परिवार का सोना दुर्लभ हो जाता है और छत जगह जगह से टपकने लगती है।
माँ, पूरा फर्श तो गीला गीला है, हम कहाँ सोएंगे? चिंता मत करो बच्चों, मैं इसे सुखा दूंगी।
लेकिन तभी बारिश का पानी उस गरीब के चौखट तक भर जाता है और धीरे धीरे दरवाजे के अंदर भरने लगता है। दोनों बच्चों की आंखें नींद से भर जाती हैं।
<laughs> मम्मी, मम्मी मुझको बहुत जोर की नींद आ रही है, सुला दो ना। कहाँ पर सुलाऊं मेरा बच्चा, पूरे के पूरे घर में तो बरसात का पानी घुसा हुआ है। किराया देते हुए भी हर बार घर में बरसात का पानी ऐसे ही जमा हो जाता है। मकान मालिक जानबूझ के घर की छत की दीवार, फर्श कुछ नहीं ठीक करा रहा, ताकि हम गरीबों को खाली करवा सके। यहाँ से घर खाली करके जाएंगे भी कहाँ? महंगाई इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि कहीं भी कमरा चार पांच हजार रुपए से कम का नहीं। बस ये तो झुग्गी ही हजार पंद्रह सौ में मिल गया, वरना इस बरसात के मौसम में हमारे सर पर छत भी नहीं होती।
बरसात का पानी साफ करते करते सुबह के चार पांच बज जाते हैं। तभी कोई तेज तेज में दरवाजा खटखटाता है।
अरे खोलो रे खोलो, अरे जल्दी खोलो दरवाजा।
ये तो मकान मालिक की आवाज लगती है, मगर यह सुबह सुबह आकर गदर क्यों मचा रहा है? मैं देखती हूँ।
बूढ़ी सास दरवाजा खोलती है, तब भी हल्की फुल्की बूंदाबांदी हो रही थी और मकान मालिक छतरी लिए खड़ा था। गंगा किसी बेबस की तरह हाथ जोड़कर बोलती है,
माई बाप, आप इतनी सुबह सुबह यहाँ पर?
अरे रहने दो रहने दो, अब इस सबसे दाल नहीं गलने वाली। चलो बोरिया बिस्तर उठाओ और निकलो अपने अपने कच्चे कच्चे बच्चे लेकर।
लेकिन क्यों सेठ जी, मेरे पति तो टाइम से किराया दे देते हैं, इसी महीने थोड़ी देरी हुई है, लेकिन आज वो कमा कर आएंगे तो पैसे दे देंगे।
अरे लगता है किसी ने तुझको खबर नहीं दी। तेरा खसम मर गया है। कल रात को बरसात में अनाज की ट्रक लेकर जा रहा था। कुछ लोग बतला रहे थे कि पुल टूट गया और बरसात बहा ले गई। तो कुछ लोग तो ऐसा भी कह रहे हैं कि बिजली गिर गई और मजदूर समेत सब दर पर ही मर गए।
यह सुनकर बूढ़ी गंगावती बेटे को खोने के गम में छाती पीट लेती है।
<laughs> हाय मेरा बच्चा, <laughs> मुझको अपने संग में ले चलता।
अरे ओ बढ़िया, मेरे मकान में रोना पीटना मत लगा, चलो फूटो निकलो भाई।
बबीता अपने दोनों बच्चों का मुंह देखकर मकान मालिक के पैरों में सिर पटक देती है।
ऐसा मत कीजिए, इस बरसात के मौसम में मैं गरीब अकेली औरत अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर कहाँ भटकूंगी, थोड़ी तो दया दिखाइए।
अरे थोड़ी क्यों मेरी रसमलाई, अरे मैं तो पूरी दया दिखाने को तैयार हूँ, बस बदले में तुझको मेरा थोड़ा दिल बहलाना होगा।
यह सुनकर बबीता उसे खींचकर चाटा मारती है, जिससे मकान मालिक गुस्से में लाल पीला हो जाता है।
साली तेरी ये मजाल, तूने मुझ पर हाथ उठाया।
खैर मना, मैंने सिर्फ हाथ उठाया है, तो जैसे को जूते खिलाने चाहिए।
यह सुनते मकान मालिक बौखलाकर बबीता और उसके दोनों बच्चों को कीचड़ में धक्का मार देता है।
इसी कीचड़ के लायक है तू।
<laughs> मम्मी देखो, मेरी फ्रॉक पर कीचड़ लग गई है, ये गंदी हो गई है। <laughs> और ये तो हमारा घर है, अंकल ने क्यों छीन लिया? अब ये हमारा घर नहीं रहा बिटिया, चलो चलते हैं।
हालातों की मारी दोनों गरीब सास बहू बच्चों का हाथ पकड़े बारिश में भीगते हुए सड़कों में इधर से उधर भटकने लगती हैं। कई घंटे गीले हुए गुजर जाते हैं। तभी एक फुटपाथ पर Monu भुट्टा छिल्ली बेचते हुए देखता है।
माँ मुझे जोर की भूख लगी है, भुट्टा खिला दो ना। मेरे पास पैसे नहीं है Monu. माँ ज्यादा थोड़ी मांग रहा हूँ, बस एक ही दिला दो ना प्लीज, मैं और दीदी उसी में से आधा बांट कर खा लेंगे, दिला दो ना। <laughs>
बोलते हुए Monu जोर जोर के रोने लगता है।
अच्छा चुप हो जा, मैं जाती हूँ लेने।
बबीता भुट्टे वाले के पास आती है।
भैया जी एक भुट्टा देंगे?
अरे बिल्कुल बहन जी, एकदम मस्त छल्ली भुट्टा है, पच्चीस की एक पड़ेगी, बताओ कितना दूं?
मेरे पास देने को पैसे नहीं हैं।
अरे पैसे नहीं दिए तो क्या फ्री का भुट्टा खाओगी हैं? मेरे बाप दादा की खेती बाड़ी से तोड़कर थोड़ी ना लाया हूँ, चलो भागो यहाँ से।
ठेले वाला डांट कर भगा देता है। तभी एकदम जोर जोर से बादल गरजने लगते हैं और आंधी तूफान भी चलने लगता है और लोग अपने अपने घरों की तरफ भागने लगते हैं।
लगता है बहुत जोर की बारिश आने वाली है, चलो घर चलते हैं। माँ मेरी आंखों में धूल पड़ रही है, देखो सब लोग अपने अपने घर जा रहे हैं, आप भी चलो ना। दादी उठो, उठो ना।
तभी बूढ़ी गंगावती रोते हुए बोली,
कौन से घर जाएंगे बिटिया, घर तो है ही नहीं हम गरीबों का। माँ जी देखो बारिश होने लगी, सर छिपाने के लिए जगह ढूंढनी होगी।
चारों एक स्टैंड पर आ जाते हैं। पूरी सड़क पर सन्नाटा छा जाता है। तभी पुलिस की एक जीप सड़क से जाते हुए अनाउंसमेंट करती है, सुनिए सुनिए सुनिए, मौसम विभाग ने जारी किया है, अगले एक सप्ताह तक रिकॉर्ड तोड़ बारिश होने वाली है। अपने अपने घरों में बने रहिए, सुरक्षित रहिए। तभी गरीब परिवार को स्टैंड पर देखकर पुलिस वाला डांट कर बोलता है, अरे तुम सास बहू के कान में धूल जम गई है क्या? हाँ, सुनाई नहीं देता? बहुत तेज बारिश आने वाली है, चलो अपने घर जाओ।
कहाँ जाए साहब, घर नहीं है हमारे पास, ये सड़क ही सहारा है।
वो सब मैं नहीं जानता, लेकिन तुम यहाँ पर नहीं रह सकते, उठो वरना मैं डंडे मारूंगा। सहम कर वो लोग उस जगह से उठकर आगे चले जाते हैं। आसमान में बरसात के साथ साथ बड़े बड़े ओले गिर रहे थे। सुबह से शाम रात तक बरसात में भीग कर बेचारे गरीब परिवार वाले थर थर कांपे जा रहे थे।
आचू आचू। माँ मुझको बहुत जोर की ठंड लग रही है, घर चलो ना माँ।
बोलते बोलते ठंड और बरसात की जकड़न में Monu बेहोश होने लगता है।
माँ, माँ Monu को कुछ हो गया है, देखो। Monu मेरा बच्चा, आंखें खोल, खोल ना बेटा। माँ जी देखिए ना इसको क्या हो गया। बहू वो देख, वहां पर सर छुपाने की थोड़ी सुविधा है, वहीं चलते हैं।
बरसात के कहर उस गरीब परिवार को कचरेदान में ले आता है, जहां कूड़ा खत्ता पड़ा था। वो सब एक पाइपलाइन में बैठ जाते हैं। इधर बरसात लगातार बरसती जाती है।
Monu मेरा बेटा उठ जा, घर चलना है, उठना। हे भगवान, बड़ा निर्दयी है तू, हर मौसम में बस गरीबों को ही सताता है।
हिम्मत हारती हुई बबीता टूटे दिल से भगवान को बहुत कोसती है और रो रो कर Monu का हाथ पांव मलती है, तब जाकर वो आंखें खोलता है। इसी तरह से एक दो दिन उन्हें ऐसे ही बेघर होकर बगैर खाए पिए पाइपलाइन में काटना पड़ता है। उधर अमीर तबके के लोगों के लिए बरसात का मौसम सुहानी खुशियां लाता है, जो अपने बंगलों और ऊंचे मकानों में मौज मस्ती में थे।
माँ मुझे बहुत जोर की भूख लगी है, पेट दुख रहा है। भूख तो लगेगी ही मेरी बच्ची, कुछ खाया नहीं, यहीं रहो, मैं कुछ खाने का इंतजाम करती हूँ।
बारिश में भीगते हुए बबीता कचरा बीनने के लिए निकलती है, जहां कूड़ेदान में भी घुटनों तक पानी भरा पड़ा था। वो जैसे ही पांव डालती है, कांच का टुकड़ा उसको चुभ जाता है।
आह माँ मेरा पैर, लगता है कांच चुभ गया।
किसी तरह Garib Bahu थोड़ा बहुत कूड़ा बेचकर दस बीस रुपए में डबल रोटी लाकर बच्चों को खिलाती है। जहां एक तरफ गरीब परिवार का नसीब था जो कचरे में पड़े थे, वहीं दूसरी तरफ सड़क पार अमीरों की चमचमाती कोठियां थीं। धीरे धीरे बारिश की मात्रा इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि पाइपलाइन में भी पानी भर जाता है।
बहू, अब तो इस जगह में भी पानी आ गया, अब यहाँ से कहाँ जाएंगे? घर तो पहले ही छीन गया और इतने पैसे भी नहीं है कि दोबारा घर बना सकें।
तभी बबीता आसमान में पक्षियों को तिनका लेके जाते देखती है।
माँ जी, हम घर बनाएंगे। जब ये छोटे परिंदे इस मौसम में इतना संघर्ष कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं।
दोनों सास बहू जुगाड़ लगा के घर बनाने का सोचती हैं। इधर उधर घूम घूम कर तिरपाल और बोरी और काम में आने वाले सामान को इकट्ठा करती हैं और किसी तरह से बरसात में सिर छुपाने के लिए अपने लिए टेंट घर बनाने लगती हैं। कई बार तूफान के चलते काफी दुविधा आती है, लेकिन आखिर में वो टेंट घर तैयार कर लेती हैं।
लीजिए सासू माँ, बन गया हमारा टेंट घर, इसका किराया तो नहीं देना पड़ेगा। हाँ बहू, अब कोई हमको हमारे घर में से नहीं निकालेगा। नहीं, ये हमारा घर है, गरीब ही सही।
ऐसा कहते हुए दोनों की आंखों में गम के संग एक संतोष भी था। चारों टेंट घर के अंदर जाते हैं और दोनों सास बहू खूब मेहनत करती हैं और एक साल के अंदर अपने लिए एक छोटा मोटा पक्का घर बना लेती हैं, जिससे फिर उन्हें कभी बरसात में बेघर ना होना पड़े। लेकिन अभी मानसून का मौसम लाखों लोगों का घर हर साल उनसे छीन लेता है, जो रोड साइड में रहने के लिए मजबूर हैं।